हेलो दोस्तों, धर्मेंद्र मैथ्स के इस यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अभी figure counting चल रहा है इस चैनल पे। पहला वीडियो अपलोड है आप लोगों को ट्रेंगल का figure counting, त्रिभुज निकालना। Figure counting में त्रिभुज निकालना पहला वीडियो अपलोडेड है। ये दूसरा वीडियो अपलोड होगा चैनल पे, दूसरा वीडियो है ये। Square को हम लोग गिनेंगे, figure counting में ये टॉपिक है square. Square को हम लोग गिनेंगे कि कितना square है। क्वेश्चन आता है, मॉक टेस्ट आप लोग देते होंगे, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते होंगे, घर पे सेट मारते होंगे तो देखे होंगे, ऐसा फिगर दे देगा और पूछेगा कि इसमें कितना वर्ग है, इसको बताइए कितना square है। तो आइए बिना देर किए जानते हैं कि इस टाइप के फिगर को कैसे सॉल्व करते हैं और बहुत जल्दी कैसे सॉल्व करते हैं, टाइम को मैनेज करते हुए कैसे सॉल्व करते हैं। और यदि आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसा ही ट्रिकी वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल पाए। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन हम लोग देखते हैं, ठीक है। पहले क्वेश्चन नंबर वन हम लोग देखते हैं और इसमें पता करते हैं कि कितना वर्ग है। बहुत जल्दी कैसे पता करेंगे कि कितना वर्ग है। तो सबसे पहले लिखिए, देखिए इसमें रो और कॉलम दोनों बराबर है, रो और कॉलम दोनों बराबर होना चाहिए, ये इसमें कंसेप्ट लगेगा। इस टाइप के क्वेश्चन में रो और कॉलम बराबर होना चाहिए, उसके लिए ये trick है। तो देखिए इसमें दो रो और दो ही कॉलम है, इधर से एक दो और इधर से भी एक दो। जब दोनों साइड रो और कॉलम बराबर हो तो इस टाइप को क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले सबका square कर लीजिए, ठीक है। इधर से इसका square कीजिए, एक का square और प्लस, बीच में प्लस का साइन होगा, प्लस टू का square, टू का square और इसको ऐड कर लीजिए। टू का square फोर प्लस वन का square वन, फाइव हो जाएगा। तो टोटल इसमें पांच वर्ग है, ठीक। कोई एक साइड को उठा लीजिए और वर्ग करके जोड़ दीजिए, रो और कॉलम यदि बराबर हो तब है। यदि न समझ में आया हो तो आइए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे क्वेश्चन में भी देखिए एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, रो और कॉलम दोनों बराबर है। तो आइए इसको देखते हैं कैसे सॉल्व किया जाएगा। लिख लीजिए किधर भी, इधर लिखिए एक दो तीन चार, और मैंने क्या बोला कि जब रो और कॉलम बराबर हो तो square करके जोड़ दीजिए। आइए square करते हैं। सबसे पहले एक का square कीजिए, प्लस टू का square कीजिए, प्लस थ्री का square कीजिए, प्लस फोर का square कीजिए। इस टाइप से यदि आप लोग square करेंगे तो वन का वन प्लस टू का कीजिएगा तो फोर प्लस तीन का नौ और प्लस चार का सोलह। आइए ऐड कर देते हैं, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस एक तीस, तो टोटल तीस square, इस वाले फिगर में है, टोटल तीस square है। देखिए कितना बड़ा था और कैसे हम लोग चुटकियों में कंसेप्ट से इसको सॉल्व कर पाए। इससे अगला जो वीडियो हम लोगों का आएगा, ये तो रो और कॉलम बराबर था, जो अगला वीडियो आएगा रो और कॉलम अलग अलग होगा, ठीक है। ये देखिए इसमें दो ही होगा, एक साइड तीन है, एक साइड ऐसे होगा, इस टाइप कर करके। और देखिए एक दो तीन इधर और एक दो इधर, इसको कैसे सोल्व करते हैं इस टाइप के वीडियो को हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत जल्द सोल्व हो पाएगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जब भी ये वीडियो डाला जाए इस टाइप का सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you.